यूदो टीवी इंडस्ट्री में एक से बढ़कर एक टीवी शोस आ रहे हैं जिसमें नए कलाकार अपने नकरात्मा किरदार से दर्शकों के चहीते बन चुके हैं जिनके किरदार में कलाकारों ने भी जान डाल दी है तो चली जानते हैं के एक एक करके कौन हैं वो पांच सीरियल्स और उनके नए विलन्स फिर आप स्टार प्लस का दिल्चस्प शो इमली देख रहे होंगे तो आपको मालीनी की किरदार में अभी नितरी मयूरी देशमुक नजर आ रहे होंगी जो अपने शड्यंतर कारी मास्टर माइंड के चलते लोगों की फैवरेट विलन बन चुकी हैं इस शो में भले ही कितने ट्विस्ट और टर्न क्यों ना आएं लेकिन मालीनी का कैरक्टर हमेशा घजब का ही रहता है जिसके चलते मयूरी देशमुक अपने वैंप वाले अनुपमा सीरियल में सबसे पहले वनराज शा ने विलन गीरी की थी इसमें अभी नेता सुधान शुपांटे ने चार चान लगा दिये थे मगर शो में जब से मदालसा शर्मा के नेगेटिव कैरेक्टर को अप किया तब इन्होंने भी कावया बनकर एक-एक जो बिजलिया अपने ऑन स्क्रीन पार्टनर पर गिराई हैं वो लोगों को भी खुब पसंद आया था और उसकी वज़े से ही अनुपमा सीरियल आज तक टी आर पी के टॉप लिस्ट में शामिल है चार प्लस के पापुलर सीरियल गुम है किसी की प्यार में एश्वर्य शर्मा पाखी बनकर अपनी नकरात्मक भूमिका से लोगों के दिलों पर च्छा गई हैं जहां पर ये विलन गिरी करके दर्शकों को खुब एंटर्टेंट कर रही हैं साथी शो की मिर्च मसाला वाली स्टोरी भी इन्हीं की बज़से दर्शकों को पसंद आती है अगर इनका ये विलन वाला किरदान ना रहे तो लोग आश्वर्य शर्मा को पसंद नहीं करेंगे इसलिए शो में लोग पाखी को पसंद करते हैं प्रेजन्स शो को सूपर डूपर हिट सावित कर रही है नमबो फाइब जैसमीन टीवी इंडस्री में उधारियां सेरियल के अंदर लोगों को जैसमीन का नेगेटिव विलन वाला कैरेक्टर बहुत जादा पसंद आ रहा है इसे बखोबी निभा रही है अभी नेतरी ईश अमालवी है जो अपने तीखे नैन नक्ष के साथ कटू मारी से जो वार करती है वो इनके दुश्मनों को सीधा घायल कर जाते हैं और शो में इनका तड़कता भड़कता किरदार लोगों का फैवरेट विलन वाला किरदार बन चुका है तो दोस्तों आपको इन में से कौन स का ओन स्क्रीन विलन भाता है आप अपना जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले